Welcome at the digital classes 3.0। आज की वीडियो में हम नंबर सिस्टम को कवर अप करने वाले हैं। इस वीडियो में हम मैथमेटिक्स के जो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट होते हैं, what is number, what is natural number, what is whole number, इन सब चीज़ों को क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, इस चैनल पे आपको मैथमेटिक्स के छोटे छोटे जो कॉन्सेप्ट है उसके छोटे छोटे वीडियो आते रहेंगे और उसको आप देखते रहिएगा। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आज की वीडियो में हम नंबर सिस्टम करने वाले हैं, तो उसमें हमको पता होना चाहिए नंबर क्या है। मैथमेटिक्स में नंबर किसको बोलते हैं। नंबर जो होता है वो और कुछ नहीं होता, नंबर एक सिंबल होता है जिसको हम डिनोट करते हैं किसी भी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए। जैसे one two three four five ये सब जो है नंबर होते हैं, ये एक सिंबल होते हैं किसी भी क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो नंबर सिस्टम में सबसे पहली हेडिंग जो आती है उसको बोलते हैं नंबर किसको बोलते हैं, तो नंबर यही होता है। उसके बाद बात करते हैं नेचुरल नंबर किसको बोलते हैं। नेचुरल नंबर जो होता है वो है आपका ऐसे नंबर जिनका यूज हम काउंटिंग करने के लिए करते हैं, उनको हम नेचुरल नंबर बोलते हैं। जैसे वन टू थ्री फोर, जिस जिस किसी भी चीज को हम काउंटिंग करने के लिए जिसका हम यूज करते हैं उसको हम नेचुरल नंबर बोलते हैं। अगर हम आपसे बोलते हैं जीरो क्या है, तो जीरो का यूज हम किसी भी चीज को काउंट करने के लिए नहीं करते हैं, तो जीरो जो है नेचुरल नंबर नहीं होता है। उसके बाद हम बात करते हैं होल नंबर क्या है। Whole number, all the natural number including zero are called whole number, means सभी नेचुरल नंबर जीरो के साथ जो होते हैं उनको हम होल नंबर बोलते हैं। जैसे ये देखिए होल नंबर क्या है, zero one two three four five, ये लेके इनफाइनाइट तक होता है। और नेचुरल नंबर क्या होता है, one two three four five infinite तक। मीन्स नेचुरल नंबर जो होता है वो वन से स्टार्ट होता है और होल नंबर जो होता है वो जीरो से स्टार्ट होता है। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं इंटीजर। इंटीजर किसको बोलते हैं? Those positive and negative natural number are called integer, means जो भी पॉजिटिव और निगेटिव नेचुरल नंबर होते हैं उनको हम इंटीजर बोलते हैं। नेचुरल नंबर किसको बोलते हैं? One two three four five six dot dot infinite तक। मीन्स अगर हम नेचुरल नंबर को पॉजिटिव और निगेटिव साइन के साथ लिखते हैं, मीन्स हम प्राकृतिक संख्या को अगर धनात्मक और ऋणात्मक चिन्ह के साथ लिखते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, इंटीजर बोलते हैं। Means plus one plus two plus three minus one minus two minus three are called integer. तो चलिए अगर आप देख रहे होंगे इंटीजर को अगर हम नंबर लाइन पे डिनोट करते हैं तो ये होता है नंबर लाइन। नंबर लाइन पे अगर राइट साइड पे अगर आप देखते हैं तो इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव इंटीजर, अगर आप लेफ्ट साइड पे देखते हैं तो इसको हम बोलते हैं नेगेटिव इंटीजर। तो भैया जीरो क्या है? जीरो जो होता है वो आपका ना तो पॉजिटिव ना तो निगेटिव, मतलब जीरो जो है ना तो पॉजिटिव इंटीजर होता है ना तो निगेटिव इंटीजर होता है, जीरो केवल जीरो होता है। तो इंटीजर क्या होता है भैया? पॉजिटिव निगेटिव साइन के साथ अगर हम नेचुरल नंबर को लिखते हैं तो उसको हम बोलते हैं क्या भैया, इंटीजर। तो हमें लगता है इंटीजर का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। तो इसके बाद हम बात करते हैं even and odd number. Even का मीन्स सम और विषम संख्या। अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो इवन एंड ऑड नंबर का मीन्स होता है सम और विषम संख्या।
तो सम संख्या किसको बोलते हैं? सम संख्या मींस ऐसे नंबर्स जिनको हम दो से डिवाइड कर दें और रिमाइंडर ज़ीरो आए। हाँ भैया, जिनको हम दो से डिवाइड कर दें और रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए, उसको हम बोलते हैं सम संख्या मींस इवन नंबर। और ऑड नंबर किसको बोलते हैं? ऐसे नंबर जिनको हम दो से डिवाइड करें तो रिमाइंडर कुछ ना कुछ आए, तो ऐसे नंबर्स को हम बोलते हैं ऑड नंबर। रिमाइंडर कुछ ना कुछ का मतलब रिमाइंडर हमेशा इसमें वन ही आएगा। ध्यान से सुनिएगा भैया, रिमाइंडर हमेशा इसमें वन ही आएगा। मींस ऐसे नंबर जिनको हम टू से डिवाइड कर दें और रिमाइंडर हमेशा वन आए तो उसको हम क्या बोलते हैं? ऑड नंबर। और इसमें जो होता है इवन एंड ऑड नंबर में नंबर को हम जो लेते हैं वो पॉजिटिव इंटीजर होने चाहिए। अगर नेगेटिव इंटीजर लेते हैं तो वहाँ पे वो इवन नंबर ना हो के इवन इंटीजर हो जाता है और ये ऑड इंटीजर हो जाता है। अगर हम इवन नंबर का आपसे एग्जांपल पूछे क्या होता है भैया, तो इवन नंबर मैं बताया ऐसे नंबर जो टू से डिविजिबल होते हैं उनको हम इवन नंबर बोलते हैं। मींस ऐसे नंबर जो इंड जो हो उनका zero two four six eight, means ऐसे नंबर जिनके लास्ट में मींस यूनिट प्लेस पे zero two four six eight आते हैं उनको हम इवन नंबर बोलते हैं। और ऐसे नंबर जिनके लास्ट में one three five seven and nine आते हैं तो उनको हम ऑड नंबर बोलते हैं। मींस ऐसी संख्याएँ जिनके लास्ट में two zero four six eight आती हैं उनको हम सम संख्या, और ऐसे नंबर जिनके लास्ट में one three five seven and nine आता है उनको हम विषम संख्या बोलते हैं। तो चलिए इवन एंड ऑड नंबर का भी कॉन्सेप्ट हमें लगता है आपका क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद हम बात करते हैं प्राइम नंबर। प्राइम नंबर किसको बोलते हैं? हाँ भैया, प्राइम नंबर किसको बोलते हैं? ये मैथमेटिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर आप छोटे हैं, अगर आप इन इस चीज को नहीं सीखे हैं तो आप जल्दी इस चीज को ग्रैप नहीं कर सकते हैं। तो ये वीडियो अगर आप क्लास सिक्स में हैं, क्लास सेवंथ में हैं, क्लास एट्थ में हैं, चाहे जिस क्लास में हैं आप, इसको देखिएगा जरूर, अंत तक देखिएगा, क्योंकि यही चीज आपको कंपटीशन में भी काम देगा। तो चलिए बात करते हैं प्राइम नंबर किसको बोलते हैं। प्राइम नंबर मींस ऐसे नंबर्स, ध्यान से सुनिएगा, ऐसे नंबर जो खुद से कटे, ऐसे नंबर्स जो खुद से कटे और एक से कटे, मींस ऐसे नंबर जो खुद से डिविजिबल हो और एक से डिविजिबल हो, उनको हम बोलते हैं भैया प्राइम नंबर। प्राइम नंबर किसको बोलते हैं? जो खुद से डिविजिबल हो और एक से डिविजिबल हो, तो ऐसे नंबर्स क्या बोलते हैं? Prime number. अगर आप सिक्स में या सेवंथ में, फिर भी आपको प्राइम नंबर क्लास फिफ्थ से ही मिल जाएगा। अगर आप नहीं समझे रहेंगे तो आपको कंपटीशन की तैयारी करने जाएँगे तो आपको बहुत दिक्कत होगा। तो चलिए अगर हम बात करते हैं prime number one to hundred तक में कितने प्राइम नंबर होते हैं, तो ये आपको याद होना चाहिए वन टू हंड्रेड तक में टोटल ट्वेंटी फाइव प्राइम नंबर होते हैं। ये आपको मुंहजबानी रटी होनी चाहिए। तो चलिए प्राइम नंबर का हम एग्जांपल देखते हैं। प्राइम नंबर किसको बोलते हैं भैया? जो खुद से और एक से डिविजिबल हो उसको हम प्राइम नंबर बोलते हैं। जैसे कि टू, three, five, nine, two, three, five, eleven, ऐसे नंबर्स को हम क्या बोलते हैं? प्राइम नंबर। अगर हम आपसे बात करते हैं वन क्या है, भैया वन का भी तो खुद से कट रहा है, वन से कट रहा है। तो अगर आप आज की परिभाषा में जाते हैं तो इसको हम प्राइम नंबर बोलेंगे, लेकिन अगर आप पहले की परिभाषा देखते हैं तो इसमें हमको ये प्राइम नंबर नहीं मिलता है। तो हम लोग एक को जो है प्राइम नंबर नहीं मानते हैं। प्राइम नंबर कहां से स्टार्ट होता है भैया? टू से, सबसे छोटा प्राइम नंबर टू। तो प्राइम नंबर की ये कुछ एग्जांपल हैं, two, three, five, seven, eleven. अगर इनको आप अगर डिवाइड करते हो तो ये केवल और केवल खुद से और एक से डिविजिबल होंगे। तो प्राइम नंबर हमें लगता है आपको क्लियर हो गया है। Prime number can only be divided without remainder by itself and one. Means prime number ऐसे नंबर्स होते हैं जिनको खुद से और एक से डिविजिबल करने पर रिमाइंडर जीरो आता है। तो चलिए प्राइम नंबर के बाद हम बात करते हैं कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर किसको बोलते हैं? कंपोजिट नंबर ऐसे नंबर को बोलते हैं जो खुद से एक से उसके साथ साथ किसी और एक नंबर से डिविजिबल हो, तो ऐसे नंबर्स को हम कंपोजिट नंबर बोलते हैं। ध्यान से सुनिएगा भैया, जो खुद से एक से उसके साथ साथ किसी और भी नंबर से डिविजिबल हो तो ऐसे नंबर्स को क्या बोलते हैं? कंपोजिट नंबर बोलते हैं। जैसे आप एग्जांपल ले लीजिए फोर, तो फोर जो है फोर से डिविजिबल है, वन से डिविजिबल है, उसके साथ साथ फोर जो है टू से भी डिविजिबल है। तो फोर क्या है भैया? कंपोजिट नंबर है। Four, six, forty, forty eight, fifty, seventy five, ninety eight, जो सेवेंटी जो ऐसे नंबर्स हैं ये जो है कंपोजिट नंबर है। तो कंपोजिट नंबर क्या है भैया? जिनके तीन डिविजिबल हो। सिंपल वे में आप समझिए, जिनके तीन, तीन फैक्टर हो तो उनको हम क्या बोलते हैं? कंपोजिट नंबर। तो आशा करता हूं प्राइम नंबर और कंपोजिट नंबर भी आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद हम बात करते हैं रेशनल नंबर किसको बोलते हैं। जी हाँ, रेशनल नंबर जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट concept है, ये जल्दी बच्चों को नहीं समझ में आता, ये बच्चे जल्दी ग्रैप नहीं कर पाते। तो रेशनल नंबर किसको बोलते हैं? मतलब रेशनल नंबर किसको बोलते हैं? ऐसे नंबर जिनको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सके। ध्यान से सुनिएगा, ऐसे नंबर जिनको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सके और जो क्यू की वैल्यू हो वो जीरो ना हो भैया। ऐसे नंबर जिनको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सके और क्यू की वैल्यू जीरो ना हो, तो ऐसे नंबर क्या बोलते हैं? Rational number. रेशनल नंबर के अंदर ही इंटीजर आ जाएगा, होल नंबर, और इसी के अंदर ही आपका नेचुरल नंबर भी आ जाएगा। ये जो है ये रेशनल नंबर के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। इसके बाद रेशनल हमने पढ़ा है तो हमको इरेशनल नंबर भी पढ़ना होगा। तो ऐसे नंबर्स जो हमको अंडर रूट के अंदर दिखाई दें और जो इनका पूरा फैक्टराइजेशन ना हो सके उनको हम बोलते हैं इरेशनल नंबर। इसको आप सिंपल वे में ऐसे समझिए, जिनका हम पूरा फैक्टराइजेशन ना कर पाए उसको हम बोलते हैं इरेशनल नंबर। तो चलिए क्वेश्चन हम करते हैं कि पाई क्या है, रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर। तो हम बता दें आपको पाई जो है एक सिंबल है, तो पाई जो है ये इरेशनल नंबर है। अगर पाई की वैल्यू 22 बाई सेवन दे देता है तो वो रेशनल नंबर कहलाएगा। तो चलिए रेशनल और इरेशनल नंबर हो गया है। इसके बाद हम बात करते हैं आपका कॉम्प्लेक्स नंबर।
कॉम्प्लेक्स नंबर किसको बोलते हैं? कॉम्प्लेक्स नंबर मीन्स समृद्ध संख्या। तो कॉम्प्लेक्स नंबर किसको बोलते हैं? कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसे नंबर्स को बोलते हैं जिनमें रियल एंड इमेजिनरी नंबर दोनों होते हैं, उनको हम कॉम्प्लेक्स नंबर बोलते हैं। Means A plus I B, जहां पे ए जो है आपका कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है, होल नंबर हो सकता है। बी जो है ये भी कोई भी होल नंबर हो सकता है। ये आई जो है इसको हम बोलते हैं इमेजिनरी नंबर, इसका वैल्यू जो होता है रूट ऑफ माइनस वन होता है। तो कॉम्प्लेक्स नंबर किसको बोलते हैं? पॉजिटिव नंबर, रियल नंबर के साथ साथ अगर इमेजिनरी नंबर भी जुड़ा हो तो उसको हम क्या बोलते हैं भैया? Complex number. A plus I भी जो है कॉम्प्लेक्स नंबर है। इसका अगर हम एक एग्जांपल देखते हैं तो अगर हम देखते हैं टू प्लस थ्री आई, तो ये भी जो है भैया कॉम्प्लेक्स नंबर है। Minus three plus four I, ये भी क्या है? कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो कॉम्प्लेक्स नंबर क्या है? रियल नंबर के साथ साथ अगर इमेजिनरी नंबर भी जुड़ा होता है उसको हम क्या बोलते हैं? कॉम्प्लेक्स नंबर। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं डेसिमल। डेसिमल आप जानते हैं, डेसिमल का साइन जो होता है नॉर्मल सा अगर ये लग गया है तो इसको हम क्या बोलते हैं? डेसिमल। डेसिमल मीन्स एक पॉइंट होता है। जैसे ये अगर चार्ट आप देख रहे होंगे तो यहाँ पे डेसिमल जो है टेंथ प्लेस पे लगा है, means ones tens hundred thousand, इधर टेन हंड्रेड थाउजेंड। डेसिमल के जो राइट साइड होता है उसमें एस लगा के काउंट करते हैं, जो लेफ्ट साइड होता है ये नॉर्मल होता है वंस टेंस हंड्रेड। तो यहाँ पे डेसिमल किसको बोलते हैं? ये जो पॉइंट होता है इसको हम डेसिमल बोलते हैं। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू किसको बोलते हैं? प्लेस वैल्यू अगर आपसे बोल दे कि अगर आपसे कोई भी नंबर लिखा है three four six eight two, place value class fourth का concept है। प्लेस वैल्यू कैसे निकालते हैं आप ध्यान से समझिएगा। अगर ये कोई भी नंबर लिखा है इसमें अगर हम बोल देंगे भैया सिक्स का प्लेस वैल्यू निकालो, तो आपको कुछ नहीं करना है, बस सिक्स को ऐसे उठाना है और यहां पे देखना है सिक्स कितने डिजिट के बाद है, तो सिक्स इंटू वन लिखना है और सिक्स जितने डिजिट के बाद हो उतना आपको जीरो लगा देना है। तो कितने डिजिट के बाद है भैया? वन टू, तो वन के बाद कितना जीरो टू, और इसको हम लिख देंगे सिक्स हंड्रेड। तो सिक्स का जो है प्लेस वैल्यू कितना हो जाएगा भैया? सिक्स हंड्रेड। इस क्वेश्चन में सिक्स का प्लेस वैल्यू सिक्स हंड्रेड। अब उसके बाद बात करते हैं फेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू तो बच्चों को बड़े आराम से क्लियर हो जाता है, क्योंकि जित-, जिसका पूछता है वही लिख के जितने अंक के बाद वो होता है उतना जीरो लगा दो, वो हो गया प्लेस वैल्यू। लेकिन फेस वैल्यू जो होता है इसमें बच्चों को दिक्कत होती है, तो ध्यान से समझिएगा। फेस वैल्यू मैं सिंपल वर्ड में बता रहा हूं, फेस वैल्यू किसको बोलते हैं? कोई भी नंबर लिखा है उसमें से अगर बीच में आपको किसी नंबर का फेस वैल्यू पूछ रहा है, एग्जैक्ट वही नंबर ही उसका फेस वैल्यू हो जाता है। जैसे आप एग्जांपल एक देखिए, two four six eight two, अगर हमसे यहाँ पे फोर, फोर का फेस वैल्यू पूछ, पूछ रहा है, ध्यान से सुनिएगा, फोर का फेस वैल्यू, तो यहाँ पे फोर का फेस वैल्यू जो होगा एग्जैक्ट यही नंबर ही हो जाएगा। फोर का फेस वैल्यू क्या हो जाएगा? फोर। एक एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे भी एक एग्जाम्पल लिखा है यहाँ पे एग्जांपल जो है ये है two six seven four nine. तो यहाँ पे सिक्स का हमको फेस वैल्यू बताना है, तो सिक्स का फेस वैल्यू एग्जैक्ट वही नंबर हो जाएगा सिक्स। यहाँ पे देखिए सिक्स ही, सिक्स का फेस वैल्यू वही नंबर हो जाएगा। और जो सिक्स का प्लेस वैल्यू है आप अगर देख रहे होंगे तो सिक्स जो है ये आपको one two three, three digit के बाद आया है, तो सिक्स के बाद जो है हमने थ्री जीरो लगा दिया है। तो प्लेस वैल्यू में जितने डिजिट के बाद आता है उतना जीरो, फेस वैल्यू में एग्जैक्ट वही नंबर होता है। चलिए इसके बाद हम देखते हैं फ्रैक्शन किसको बोलते हैं। फ्रैक्शन किसको बोलते हैं? तो ऐसे नंबर जिनको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, यहाँ पे क्यू का वैल्यू जीरो नहीं हो सकता, पी को न्यूमरेटर, क्यू को डिनोमिनेटर। फ्रैक्शन में यही चार चीजें हैं जिसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, यहाँ पे क्यू की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती और पी को न्यूमरेटर और क्यू को डिनोमिनेटर, तो इनको क्या बोलते हैं हम? फ्रैक्शन बोलते हैं। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं प्रॉपर्टी। ध्यान से समझिएगा, ये प्रॉपर्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। इवन नंबर में अगर आप इवन नंबर जोड़ते हैं तो वो हमेशा इवन नंबर आएगा। मीन्स सम संख्या में अगर आप सम संख्या जोड़ते हैं तो वो हमेशा सम संख्या ही आएगा। एग्जाम्पल के साथ आप देखिए, टू सम संख्या है, फोर सम संख्या है। अगर टू और फोर को ऐड करते हैं तो आएगा सिक्स, सिक्स भी क्या है भैया? सम संख्या है, इवन नंबर है। तो ये प्रॉपर्टी हमारी सही निकली। मीन्स इवन नंबर में इवन नंबर अगर आप ऐड करते हैं तो वो क्या मिलेगा हमको? इवन नंबर। ठीक इसी प्रकार ऑड नंबर में अगर आप ऑड नंबर ऐड करते हैं तो भी हमको ऑड ही नंबर मिलेगा। जैसे अगर आप ले, लेते हैं वन प्लस थ्री, वन जो है ऑड नंबर, थ्री जो है odd number, one plus three is equal to four. अगर आप ऑड नंबर में ऑड नंबर ऐड करते हैं तो वहां पे हमको ऑड नंबर ही मिलेगा। अगर वह वन प्लस थ्री करते हैं फोर, ये प्रॉपर्टी गलत हो गई है। अगर आप ऑड नंबर में ऑड नंबर ऐड करते हैं तो वहां पे हमको इवन नंबर मिलता है। ये टाइपिस्ट मिस्टेक है। अगर आप ऑड नंबर में ऑड नंबर ऐड करते हैं तो यहाँ पे हमको इवन नंबर मिलेगा। क्या मिलेगा भैया? इवन नंबर मिलेगा। चलिए बात करते हैं ऑड नंबर में ऑड नंबर का मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे हमको ऑड नंबर मिलेगा। जी हाँ, ये बिल्कुल सही है। अगर आप ऑड नंबर में ऑड नंबर का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको यहाँ पे ऑड नंबर मिलेगा। मीन्स सेवन इंटू सेवन करते हैं तो वहाँ फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन जो है ऑड नंबर है। सेम इसी टाइप का है, इवन नंबर में अगर आप इवन नंबर मल्टीप्लाई करते हैं तो वहां हमको इवन नंबर मिलेगा। जैसे two into two is equal to four, four is a even number. Then even number to the power even number ही हमको इवन नंबर मिलेगा। जैसे टू पे power two is equal to four and four is a even number. चलिए बात करते हैं इवन नंबर के पावर ऑड नंबर, तो हमको हमेशा इवन नंबर मिलेगा। जैसे इवन नंबर टू के पावर ऑड नंबर अगर हम बात करते हैं थ्री, तो टू पे power three is equal to eight, जो कि हमेशा एक इवन नंबर होता है। तो ये देखिए property, even number power even number is equal to even number and even power odd number is also is equal to even number and odd power even number is equal to odd number and odd power odd number is equal to odd power odd number. तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। इस छोटे से वीडियो में हमने नंबर सिस्टम में जो छोटे-छोटे concept होते हैं, जिनको क्लास सिक्स क्लास सेवन्थ के बच्चों को काफी दिक्कत होती है, वही दिक्कत आगे चल के कंपटीशन में भी उतनी ही दिक्कत होती है। तो इस वीडियो में आशा करता हूं कि आपको क्लियर हो गया होगा सारा concept.
और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि ये वीडियो उन बच्चों तक पहुंचाइए जिनको इनकी आवश्यकता है। और ये वीडियो आप भी देखिए, क्योंकि आपसे भी आपका बच्चा कुछ पूछ सकता है आने वाले समय में। तो आप भी इस वीडियो को देखिए, आप भी अपने ज्ञान को फैलाइए। तो धन्यवाद, team the digital classes 3.0 से आप जुड़े रहिए और हम लोग साथ मिलकर बहुत ही जल्द कुछ नया लेके आने वाले हैं, उसको भी आप देखिएगा। जय हिंद, जय भारत।